Hello everyone, welcome to Solution Hub. आज हम चर्चा करेंगे सात मई रविवार की सुजस ई बुलेटिन पर। तो महंगाई राहत कैंप चल रहे हैं, दस योजनाओं का संचालन हो रहा है, उसी के साथ मुख्यमंत्री हेल्पलाइन नंबर वन एट वन। तो चलिए खबरों की तरफ बढ़ते हैं। तो 114.1 करोड़ रुपए के 30 विकास कार्यों का लोकार्पण एवं शिलान्यास किया गया है अशोक गहलोत जी द्वारा, मुख्यमंत्री जी द्वारा, और उन्होंने धौलपुर और करौली का दौरा किया है। वहाँ पर महंगाई राहत कैंप में ये गए। तो यहाँ पर मुख्य खबर क्या है कि धौलपुर जिले में जलापूर्ति के लिए कालीधर परियोजना के लिए 800 करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है कि कालीधर परियोजना कहाँ की है, तो धौलपुर जिले की है। उसके अलावा करंट अफेयर का हमारा क्वेश्चन बनता है कि केंद्र सरकार ईआरसीपी को राष्ट्रीय परियोजना का दर्जा दे, इस तरह की मांग की गई है। ईआरसीपी क्या है? पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना यानी कि ईआरसीपी पूर्वी राजस्थान के तेरह जिलों की जीवन रेखा है। जानेंगे इसके बारे में क्या क्या पूरी इन्फॉर्मेशन है। और राजस्थान सरकार द्वारा जो है अब तक जो राज्य बजट आया उसमें ईआरसीपी के लिए तेरह हज़ार रुपये, तेरह हज़ार करोड़ रुपए का प्रावधान किया जा चुका है। ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा महंगाई राहत कैंप चल रहे हैं जिसमें दस योजनाओं का लाभ मिल रहा है। दस योजनाएं कौन कौन सी हैं? पाँच सौ रुपये में gas cylinder, Annapurna food packet योजना, न्यूनतम सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना, प्रतिमाह सौ यूनिट बिजली फ्री मिलती है, किसानों के लिए दो हज़ार यूनिट बिजली फ्री दी जाएगी, चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना, मनरेगा अब 125 दिन का रोजगार, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना 125 दिन का रोजगार, चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना 10 लाख तक का, और मुख्यमंत्री कामधेनु पशु बीमा योजना दो पशुओं का बीमा प्रति पशु चालीस हज़ार रुपये। ये दस योजनाएं जो है मुख्यमंत्री जी ने अभी चालू की हुई हैं। इनके गारंटी कार्ड जो हैं अभी प्रदान किए जा रहे हैं। तो ये अलग अलग ज़िले की जैसे योजनाएं दिखाई जा रही हैं अलग अलग ज़िले में, जैसे कोटा, चूरू, बूंदी, करौली, बांसवाड़ा, दौसा, सवाई माधोपुर। यहाँ पर जिन जिन लाभान्वितों को इनका लाभ मिला है उनकी पिक्स जो है दिखाई गई हैं। जैसे जालोर की ये नौ योजनाओं के लाभ की गारंटी मिली है तो वहाँ के बुजुर्ग ने जो है खुशी जताई है। उसके अलावा यहाँ पर है देखिए बूंदी ज़िले के बारे में है कि यहाँ पर एक दिन में ही अट्ठाईस हज़ार तीन सौ पैंतालीस लाभार्थियों का पंजीकरण किया गया। जयपुर में अब तक जो है इक्कीस लाख तिरपन हज़ार चालीस जो है गारंटी कार्ड, महंगाई गारंटी कार्ड प्रदान किए गए। इसी तरह बांसवाड़ा, करौली, श्रीगंगानगर, अलवर, जालोर, झुंझुनू, डूंगरपुर, इन सभी की इस तरह से टोटल कितना अभी तक पंजीकरण हो चुका है और एक दिन में मैक्सिमम कितना गया है वो जानकारी है इस पेज पर। तो यहाँ पर हमारा करंट अफेयर का कोई क्वेश्चन नहीं है, बस महंगाई राहत कैंप के बारे में ही है। अगले पेज पर बढ़ते हैं। मणिपुर से विद्यार्थियों की सुरक्षित वापसी का खर्च राज्य सरकार वहन करेगी, इसके लिए हेल्पलाइन नंबर जो है वो भी जारी किए गए हैं, तो वो हम आगे जानेंगे क्या है। थोड़ा इसे पढ़ते हैं कि मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत जी द्वारा मणिपुर में हिंसा की घटनाओं का मद्देनजर रखते हुए राजस्थान के विद्यार्थियों की सुरक्षा, सुरक्षित घर वापसी सुनिश्चित करने के लिए अधिकारियों को निर्देश दिए गए हैं। और उन्होंने क्या कहा है कि राज्य में आने वाले विद्यार्थियों की वापसी का पूरा खर्च जो है वो राज्य सरकार करेगी।
और उसके लिए हेल्पलाइन नंबर भी जारी किए गए हैं, जिनके बारे में हम आगे बढ़ेंगे। उसके अलावा सिंचाई तंत्र मजबूत हो, इसके लिए एक हज़ार तीन करोड़ रुपए की स्वीकृति प्रदान की गई है। तो इसी क्रम में मुख्यमंत्री जी ने, अशोक गहलोत जी ने नहरों, जल और सिंचाई परियोजनाओं के से संबंधित विभिन्न कार्यों के लिए कितने एक हज़ार तीन पॉइंट उन्नीस करोड़, एक नौ करोड़ रुपए की वित्तीय स्वीकृति दी है। अब इसमें किस किस जगह को लाभ मिलेगा तो मार्गीय लघु सिंचाई परियोजना जो कि डूंगरपुर जिले की है, भीलवाड़ा में मेजा बांध की मुख्य नहरें, उसके अलावा बांसवाड़ा में अनास नदी पर सांग डूंगरी एनिकट, थापड़ा एनिकट लिफ्ट नहर, लिफ्ट सिंचाई परियोजना, उसके अलावा सोलित आधारित सूक्ष्म सिंचाई परियोजना और दानपुर लिफ्ट सिंचाई परियोजना, इनका निर्माण किया जाएगा। उसके अलावा इम्पोर्टेंट है झालावाड़ में आहू नदी पर एनिकट और कॉजवे, कंठाली नदी के कटाव को रोकना और चित्तौड़गढ़ में बड़ी मानसरोवर और बावलिया बांध के अधिशेष जल से साढ़े सात हेक्टेयर कमांड क्षेत्र में सोलर आधारित सूक्ष्म सिंचाई प्रणाली का निर्माण करना। बूंदी में घोड़ा पछाड़ नदी पर बैंक प्रोटेक्शन कार्य। घोड़ा पछाड़ नदी जो है वो बूंदी के एक गांव के नाम पर ही घोड़ा पछाड़ गांव है, उसी के नाम पर रखी गई है। बारां के अटरू शहर को बाढ़ से बचाने के लिए जो है बुद्ध सागर तालाब डाइवर्जन चैनल, मांडपुर लिफ्ट परियोजना के एनिकट से सोलर आधारित फवारा पद्धति से सिंचाई। अब इसमें देखिए जो जो हाईलाइट किया हुआ है हमारे लिए वो इम्पोर्टेंट है कि जो परियोजना चलाई जा रही है वो कौन से ज़िले में संचालित है। जैसे देवर कराड़िया लघु सिंचाई परियोजना प्रतापगढ़ में है, कोटा की अल्निया मध्यम सिंचाई परियोजना है, सवाईपुर के भूखा में बनास नदी पर जो है एनिकट है और उदयपुर में जावर एनिकट। जावर तो वैसे फेमस है, जावर की खान उदयपुर, तो ये भूलने वाली चीज़ नहीं है। उसके अलावा क्या इंपॉर्टेंट है कि बीकानेर के कपिल सरोवर और बूंदी की रामसागर झील जो है उसका सौंदर्यकरण किया जाएगा। तो ये दो और प्लेसेस हैं, एक तो कपिल सरोवर जो श्री कोलायत बीकानेर में स्थित है और दूसरा बूंदी के हिंडोली स्थित रामसागर झील। तो रामसागर झील का है हिंडोली बूंदी के अंदर, ये दो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अजमेर पुलिस प्रशिक्षण स्कूल खुलेगा तो पुलिस कर्मचारियों की कार्यक्षमता और दक्षता बढ़ाने के उद्देश्य से जो है श्री अशोक गहलोत जी ने अजमेर के सिलोरा किशनगढ़ में प्रशिक्षण स्कूल की स्कूल की स्थापना को जो है स्वीकृति दे दी है। ये हमारे लिए करंट अफेयर का मुद्दा है। उसके अलावा क्या इंपॉर्टेंट है कि मंदिरों स्मारकों के संरक्षण के लिए जो है वित्तीय प्रावधान किया गया छः पॉइंट चौवालीस करोड़ रुपए का। और इससे क्या होगा, इस राशि से जो नागौर के थावला और जसनगर स्थित जो शिव मंदिर हैं और अलवर स्थित बराही माता मंदिर, मचाड़ी किला और रानी का कुआं और भरतपुर में किशोरी महल, इनका संरक्षण और इनका जीर्णोद्धार किया जा सकेगा। तो ये प्लेसेस भी हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। उसके अलावा एक इम्पोर्टेंट न्यूज़ है कि बहुमंजिला भवनों में पेयजल कनेक्शन पॉलिसी की अधिसूचना जारी की गई है, जिसके तहत जो है रेजिडेंट एसोसिएशन और विकासकर्ता कनेक्शन के लिए आवेदन किए जा सकते हैं।
और इसके लिए जो है मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत जी ने राज्य बजट वर्ष 2023-24 में जो है शहरी क्षेत्रों में बहुमंजिला भवनों को जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग की योजनाओं से पेयजल कनेक्शन उपलब्ध करवाने की घोषणा की थी। उसके अलावा इंदिरा गांधी मुख्य नहर जो है उसमें 40 करोड़ रुपए की लागत से जो है सुधार कार्य किया जाएगा। इसकी जो जो वितरिकाएँ हैं उनमें सुधार किया जाएगा। तो सुजस बुलेटिन का यहीं समापन होता है। अब इससे जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उनकी तरफ बढ़ते हैं। तो इसमें हम बात करेंगे ईआरसीपी के बारे में। अजमेर में पुलिस प्रशिक्षण स्कूल खोलने वाला है, महंगाई राहत कैंप 10 योजनाएं और इंदिरा गांधी मुख्य नहर में 40 करोड़ रुपए की लागत से जो है सुधार कार्य किया जाएगा। तो पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना, इसे ईआरसीपी भी कहा जाता है। ईआरसीपी की फुल फॉर्म क्या है? तो इसकी फुल फॉर्म है ईस्टर्न राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट, पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना। और पूर्वी राजस्थान के कितने ज़िले जो हैं, यहाँ पर ज़िले आएगा, तो इसमें कितने ज़िले जो हैं वो शामिल किए गए हैं? तो इसमें कुल तेरह ज़िले जो हैं वो शामिल किए गए हैं। अब वो तेरह ज़िले कौन-कौन से हैं उनके नाम देखते हैं। तो इसमें बारां, कोटा, बूंदी, सवाई माधोपुर, अजमेर, टोंक, जयपुर, करौली, अलवर, भरतपुर, दौसा और धौलपुर, ये तेरह ज़िले शामिल किए गए हैं। अब ईआरसीपी को जो है वर्ष दो हज़ार इक्यावन तक पूरा किए जाने की योजना है और इस योजना का उद्देश्य क्या है इस परियोजना का वो देखते हैं। तो दक्षिणी राजस्थान की ये योजना है, जैसे दक्षिणी राजस्थान में बहने वाली जो चंबल नदी है और उसकी सहायक नदियाँ जैसे कुन्नू, पार्वती और काली सिंध, इनमें वर्षा ऋतु के दौरान जो जल उपलब्ध होता है, अधिशेष जल रह जाता है, उसका उपयोग जो है राजस्थान के उन दक्षिणी पूर्वी जिलों में किया जाए जहाँ पानी के पीने के पानी की सिंचाई हेतु जल का अभाव है। तो ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, इसीलिए ये परियोजना इम्पोर्टेंट है। एक और इम्पोर्टेंट न्यूज़ इससे बनती है कि इस परियोजना को जो है राष्ट्रीय परियोजना का दर्जा देने की मांग की गई है। अब ये मांग क्यों की गई है? तो इस मांग का उद्देश्य है कि अगर ये राज, राष्ट्रीय परियोजना में आ जाती है तो इस परियोजना का जो पूर्ण करने के लिए जो राशि है तो नब्बे प्रतिशत जो राशि है, नब्बे प्रतिशत पैसा है वो केंद्र सरकार इस पर लगाएगी, इसीलिए इसको राष्ट्रीय दर्जा, राष्ट्रीय परियोजना देने की मांग की जा रही है। और ईआरसीपी के अनुमानित लगभग राशि जो है वो चालीस हज़ार करोड़ रुपए हैं। इस वित्तीय वर्ष में इसमें तेरह हज़ार करोड़ की स्वीकृति प्रदान की गई है, जो हम पहले देख चुके हैं। आगे बढ़ते हैं। आगे ये दस योजनाएं महंगाई राहत कैंप के लिए जिनका पंजीकरण हो रहा है, जिसमें मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना 25 लाख, मुख्यमंत्री गैस सिलेंडर सब्सिडी योजना पाँच सौ रुपये में, मुख्यमंत्री निःशुल्क बिजली योजना सौ यूनिट तक बिजली फ्री, मुख्यमंत्री निःशुल्क कृषि बिजली योजना दो हज़ार यूनिट बिजली फ्री किसानों के लिए, अन्नपूर्ण फूड पैकेट योजना जिसमें विभिन्न तरह का फूड जो है वो पैकेट में डिलीवर किया जाएगा मुख्यमंत्री जी की इस योजना के द्वारा। मुख्यमंत्री कामधेनु बीमा योजना जिसमें दो दुधारू पशुओं चाहे गाय हो या भैंस हो प्रति पशु चालीस हज़ार रुपये तक का बीमा किया जाएगा। मुख्यमंत्री सुरक्षा पेंशन योजना अब एक हज़ार रुपये तक दिए जाएंगे। ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना 125 दिन का रोजगार, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना में 125 दिन का रोजगार और चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना में 10 लाख तक का बीमा।
उसके अलावा हमने पहले बात की थी कि मणिपुर से जो है राजस्थानी छात्रों को सुरक्षित घर वापसी के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी कर दिए गए हैं और सहायता प्राप्ति के लिए ये हेल्पलाइन नंबर हैं तीन, ये हेल्पलाइन नंबर जारी किए गए हैं और जो भी मणिपुर से छात्र हैं उनकी जो आने जा वापसी की जो सुविधा है वो सारी राज्य सरकार करेगी। हवाई यात्रा हो या ट्रेन का किराया हो, उन सभी का पूर्ण भरण जो है वो राज्य सरकार द्वारा वहन किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय सहकार मसाला मेला 2023 और ऑर्गेनिक फूड फेस्टिवल ये दोनों संपन्न हो चुके हैं। तो राष्ट्रीय सहकार मसाला मेला जो कि 28 तारीख को शुरू हुआ था और ये ऑर्गेनिक फूड फेस्टिवल, ये दोनों का समापन होना था 7 मई को, तो ये समापन हो चुका है, रविवार को इसका समापन हो चुका है। और जयपुर वासियों ने जो है खरीदे दो करोड़ दस लाख रुपए से अधिक के मसाले और उत्पाद हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। बिक्री की दृष्टि से जो है शीर्ष सहकारी संस्थाओं में कॉन्फेड रही, जिला भंडारण में कोटा उपभोक्ता भंडार रहा और के वी एस एस में मथानिया ये प्रथम स्थान पर रहा। ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट पॉइंट है इसमें। और इसका समापन कब हुआ तो सात मई को हुआ दोनों योजनाओं का, ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। उसके अलावा बहु मंजिला भवनों में पेयजल कनेक्शन पॉलिसी की अधिसूचना भी जारी की गई है, हमने अभी पढ़ा। रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन एवं विकासकर्ता कनेक्शन के लिए आवेदन किए जा सकते हैं, ये जलदाय मंत्री जी का कहना है। आगे देखते हैं कालीतर परियोजना, ये परियोजनाएं हैं हमने पढ़ी थी, ये कहाँ की है कालीतर परियोजना, तो यह है धौलपुर की। मार्गिया लघु सिंचाई परियोजना है डूंगरपुर की। मेजा बांध है भीलवाड़ा में। साग डूंगरी एनिकट बांसवाड़ा में है। थापड़ा एनिकट लिफ्ट सिंचाई परियोजना है बांसवाड़ा के अंदर। दानपुर लिफ्ट सिंचाई परियोजना भी बांसवाड़ा के अंदर संचालित है। तो आज की सुजस ई बुलेटिन में इतना ही। कल के करंट अफेयर्स के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।